देश की तीसरी सबसे बड़ी फार्मा कंपनी cipla बिकने जा रही है। 1.2 लाख करोड़ के मार्केट कैप वाली यह कंपनी विदेशी कंपनी के हाथों बिकने जा रही है। इस कंपनी को खरीदने की रेस में वर्ल्ड की सबसे बड़ी इक्विटी फर्म ब्लैकस्टोन सबसे आगे चल रही है। रिपोर्ट की माने तो ब्लैकस्टोन ने लिमिटेड पार्टनर्स के साथ मिलकर cipla के प्रमोटर की पूरी हिस्सेदारी खरीदने के लिए नॉन बाइंडिंग बोली लगाई है। हालांकि अभी कंपनी बिकी नहीं है, लेकिन बिकने की स्थिति बनती जा रही है। रिपोर्ट के मुताबिक ख्वाजा हमीद की फैमिली कंपनी में अपनी पूरी 33.47 परसेंट की हिस्सेदारी बेचने जा रही है। cipla इंडिया की सबसे पुरानी दवा कंपनी है, जो प्रॉफिट से ज़्यादा इस बात पर जोर देती है कि दवा की कीमत कम रखी जाए। साल 1935 में शुरू हुई कंपनी की डील अगर ब्लैकस्टोन से हो जाती है तो इस कंपनी की कमान विदेशी हाथों में चली जाएगी। cipla के बिकने की खबरों से लोगों को झटका लगा है। सबके मन में यही सवाल है कि आखिर प्रॉफिटेबल होने के बाद भी कंपनी क्यों बिक रही है। दोस्तों, cipla उत्तराधिकारी के अभाव से जूझ रही है। कंपनी बिकने की एक बड़ी वजह उत्तराधिकारी की कमी है। अगर cipla के सक्सेशन प्लान को देखें तो तस्वीर साफ हो जाएगी। 1935 में ख्वाजा अब्दुल हमीद ने कंपनी की शुरुआत की थी। उन्नीस सौ बहत्तर में उनकी मृत्यु के बाद कंपनी की कमान यूसुफ हमीद ने संभाली। यूसुफ हमीद और एम के हमीद दोनों सेकंड जनरेशन के हैं और दोनों की उम्र हो चुकी है। इस वजह से उन्होंने साल 2015 में cipla बोर्ड में अपनी भतीजी समीना हमीद को शामिल किया। समीना हमीद फैमिली की थर्ड जनरेशन से हैं और फिलहाल कंपनी को वही संभाल रही हैं। समीना हमीद फैमिली की तीसरी पीढ़ी की एकमात्र सदस्य हैं, इसलिए परिवार में कंपनी को संभालने वाला आगे कोई नहीं है। ऐसे में हमीद फैमिली को cipla company के नेतृत्व के लिए एक स्पष्ट रोड मैप की ज़रूरत महसूस हो रही है। कंपनी को एक स्पष्ट लीडरशिप मिल सके, इसलिए हामिद फैमिली कंपनी में अपनी पूरी हिस्सेदारी बेचने पर विचार कर रही है। इस खबर के बाद से कंपनी के शेयर इंक्रीज होने लगे हैं। दोस्तों, अगर आपके पास भी cipla company के शेयर पड़े हुए हैं तो cipla company से जुड़ी खबरों पर नज़र बना के रखिएगा। आई होप आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा।